नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर एग्जाम में। दोस्तों, यह UPSSSC lekhpal के सामान्य अध्ययन सीरीज का बाईसवां वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप को लेना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, देखते हैं पहला प्रश्न। उत्तर प्रदेश में ज्योतिर्लिंगों की संख्या कितनी है? जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पूरे भारत में कुल बारह ज्योतिर्लिंग हैं और इन ज्योतिर्लिंगों में उत्तर प्रदेश में एक ज्योतिर्लिंग है काशी विश्वनाथ, जो वाराणसी में स्थित है। इसके अलावा सोमनाथ मंदिर जो गुजरात में है, मल्लिकार्जुन आंध्र प्रदेश में, महाकालेश्वर मध्य प्रदेश में और ओंकारेश्वर जो है वह भी मध्य प्रदेश में ही स्थित है। और केदारनाथ उत्तराखंड में, भीमाशंकर महाराष्ट्र में, त्र्यंबकेश्वर यह भी आपके महाराष्ट्र में है, वैद्यनाथ झारखंड में, नागेश्वर यह गुजरात में स्थित है और इसके साथ ही घृणेश्वर जो है यह भी आपके महाराष्ट्र में स्थित है। और सबसे अंतिम जो दक्षिणी पे है रामेश्वरम, यह तमिलनाडु में स्थित है। इस प्रकार जो है कुल बारह ज्योतिर्लिंग है भारत में और उसमें एक जो ज्योतिर्लिंग है वह उत्तर प्रदेश में स्थित है और यह आपका काशी विश्वनाथ मंदिर है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। हाल ही में किस ऑर्गेनाइजेशन ने यूनाइटेड इन साइंस 2021 नामक जो है रिपोर्ट जारी की है? इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो option A world meteorological organisation अर्थात डब्ल्यू एम ओ ने यूनाइटेड इन साइंस 2021 नामक जो रिपोर्ट है वह जारी की है। बात कर लेते हैं डब्ल्यू एम ओ की, तो इसकी जो स्थापना वह 23 मार्च 1950 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो मुख्यालय है वह जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। और प्रत्येक वर्ष 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस भी मनाया जाता है इसके स्थापना दिवस के कारण। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। वन डे वंडर्स जो पुस्तक है यह किसने लिखी है? रवि शास्त्री, सुनील गावस्कर, जी विश्वनाथ या दिलीप वेंगसरकर? तो इसका जो सही आंसर है वो option B one day wonders जो पुस्तक है वह सुनील गावस्कर ने लिखी है। और सुनील गावस्कर के सुनील गावस्कर जी का एक रिकॉर्ड है कि टेस्ट मैच में जो है दस हज़ार रन बनाने वाले सबसे पहले खिलाड़ी बने थे सुनील गावस्कर, और इन्हें लिटिल मास्टर के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है।
वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? जैसा कि आप जानते हैं कि वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस जो त्रिपुरी अधिवेशन हुआ था उसमें सुभाष चंद्र बोस जी चुने जाते हैं। बाद में उन्होंने अपना त्यागपत्र दे दिया था, त्यागपत्र जो है वो दे दिया था। और उसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है वह चुने जाते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष उन्नीस सौ उनतालीस में। और इससे पहले सुभाष चंद्र बोस जो है 1938 में भी अध्यक्ष पद, अध्यक्ष पद पर थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, और वह जो है हरिपुरा अधिवेशन हुआ था। और उन्नीस सौ उनतालीस में इनके विपक्ष में पटाभी सीतारामैया जी थे, जिन्हें सुभाष चंद्र बोस जी हराए थे। और बाद में जब इस्तीफा देते हैं तो उन्नीस सौ उनतालीस में ही इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी सुभाष चंद्र बोस जी ने। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर किसके शासनकाल में निर्मित हुआ? कृष्णदेव राय, देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय या हरिहर प्रथम? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए कृष्णदेव राय के शासनकाल में हजारा मंदिर का निर्माण हुआ था। और यह 1509 से लेकर पंद्रह सौ उनतीस तक इसने शासन किया था कृष्णदेव प्रथम ने। और यह तुलु वंश का शासक था और इसने अमुक्त माल्याद नामक एक ग्रंथ लिखा था तेलुगु भाषा में, और इसी के दरबार में अष्टदिग्गज रहते थे कृष्णदेव राय के। आते हैं अगला प्रश्न लोग। इंडियन प्रीमियर लीग का प्रारंभ वर्ष क्या है? आईपीएल जो है कब से शुरू हुआ था? 2010, 2011, 2012 या 2008? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी वर्ष 2008 से जो है आईपीएल भारत में चल रहा है। और प्रारंभ में जो टीमें थीं वो आठ टीमें थीं, और इस बार 2022 का जो आईपीएल हो रहा है इसमें कुल 10 टीमें खेल रही हैं और यह इसका पंद्रहवां संस्करण आयोजित किया जा रहा है वर्तमान में। और कुल पाँच जो ट्रॉफी आईपीएल की मुंबई ने जीती है और यह किसी भी टीम द्वारा जीता गया सबसे ज़्यादा है। और दूसरे स्थान पर आपका चेन्नई है। चेन्नई ने कुल चार बार आईपीएल की ट्रॉफी जीती है। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? सिक्किम, केरल, नागालैंड या मध्य प्रदेश? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जो है यह मध्य प्रदेश में स्थित है और यह पौधों के जीवाश्म का उद्यान है और इसकी जो स्थापना है वह वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारत के प्रधानमंत्री ने स्वच्छ भारत अभियान आधिकारिक रूप से कब प्रारंभ किया? स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, गांधी जयंती या पर्यावरण दिवस? प्रश्न आपकी परीक्षा में इस प्रकार से भी पूछा सकता है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि गांधी जयंती जो 2 अक्टूबर को मनाई जाती है, तो 2 अक्टूबर 2014 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वच्छ भारत अभियान की आधिकारिक रूप से जो है प्रारंभ किया था। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में फिक्की के महानिदेशक किसे बनाया गया है? सुधीर कुमार, एम ए गणपति, अरुण चावला या सुबोध कुमार जायसवाल? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी अरुण चावला बने हैं फिक्की के महानिदेशक। फिक्की की जो स्थापना है वह वर्ष उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई थी और इसका जो मुख्यालय है वह नई दिल्ली में स्थित है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है।
रामपुरा जो भारत में अपना सौर ऊर्जा प्लांट लगाने वाला पहला गांव बना है, यह किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश या उत्तर प्रदेश? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश में स्थित है। रामपुरा जो है यह उत्तर प्रदेश में स्थित है और यह भारत में अपना सौर ऊर्जा प्लांट लगाने वाला पहला गांव बना है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि रामपुरा किस जिले में स्थित है, इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। शुष्क सेल के विद्युत वाहक बल कितना होता है? पाँच वोल्ट, डेढ़ वोल्ट, बारह वोल्ट या छः वोल्ट? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी डेढ़ वोल्ट होता है। शुष्क सेल के विद्युत वाहक का जो वैल्यू होता है वो आपका डेढ़ वोल्ट होता है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हीरा में प्रकाश की गति कितनी होती है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी one point two into ten की पावर एट किलोमीटर प्रति सेकेंड होती है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। और निर्वात में जो है प्रकाश जो चाल होती है वो आपके तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड होती है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने एटीएस कमांडो सेंटर कहाँ स्थापित करने की घोषणा की है? देवबंद, अयोध्या, सीतापुर या लखनऊ? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए देवबंद में एटीएस कमांडो सेंटर स्थापित करने की घोषणा जो है वह उत्तर प्रदेश सरकार ने की है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। और देवबंद जो है ये आपके सहारनपुर में है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। बोकारो लौह इस्पात संयंत्र किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित हुआ? प्रथम पंचवर्षीय योजना, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी तृतीय पंचवर्षीय योजना में बोकारो लौह इस्पात जो है स्थापित किया गया है। और यह भारत का चौथा सार्वजनिक इस्पात कारखाना था और इससे पहले भिलाई, दुर्गापुर और राउरकेला जो है वह स्थापित हो चुके थे। और बोकारो लौह इस्पात संयंत्र की जो स्थापना है वह सोवियत संघ के सहयोग से 1965 में हुई थी। यह बनना जो है प्रारंभ हुआ था। और तृतीय पंचवर्षीय योजना का जो कार्यकाल था वह उन्नीस सौ इकसठ से छाछठ था। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भीमराव अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट स्टेडियम कहाँ स्थित है? अयोध्या, गाजियाबाद, वाराणसी या कानपुर? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए अयोध्या में स्थित है भीमराव अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट स्टेडियम। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। ब्लैक पर्ल किस खेल संबंधित है? गोल्फ, स्नूकर, फुटबॉल या घुड़दौड़? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी ब्लैक पर्ल जो है यह फुटबॉल से संबंधित एक शब्द है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि फुटबॉल में जो है प्रत्येक टीम में जो है ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। तो इसका जो ऑप्शन सही है वह सही है। पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी किसने प्रारंभ किया है? जापान, चीन, ऑस्ट्रेलिया या मिस्र? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया ने पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी जो है प्रारंभ किया है। और इसके अंतर्गत सत्रह से चौबीस वर्ष के जो युवा हैं वह जो है वृक्षारोपण लगाते हैं। तो यह ऑस्ट्रेलिया ने शुरू किया है।
सूर्य का आकार पृथ्वी से कितना गुना बड़ा है? एक सौ चौबीस, सौ, एक सौ नौ या एक सौ पंद्रह गुना? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी एक सौ नौ गुना बड़ा है सूर्य का आकार पृथ्वी के आकार से। और सूर्य और पृथ्वी की जो कुल दूरी है वो लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर इनकी, इनके बीच की दूरी है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए बनाई गई हंटर कमेटी में कुल कितने सदस्य थे? आठ, पाँच, सात या नौ? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए कुल आठ सदस्य थे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है वह तेरह अप्रैल 1919 को हुआ था और इस हत्याकांड के बाद जांच के लिए कमेटी बनाई गई थी हंटर कमेटी। इनमें कुल आठ सदस्य थे, जिनमें पांच अंग्रेज थे और तीन इंडियन थे। और तीन इंडियनों में चिमनलाल सीतलवाड़, साहबजादा सुल्तान अहमद और जगत नारायण थे। तो तीन जो है भारतीय थे और पांच जो है वह अंग्रेज थे। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। खाड़ी सहयोग परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई थी? मई उन्नीस सौ इक्यासी, मई उन्नीस सौ पचासी, मई उन्नीस सौ अट्ठासी या उन्नीस सौ तिरासी? मई। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए खाड़ी सहयोग परिषद जो स्थापना है वह मई उन्नीस सौ इक्यासी में हुई थी और इसमें कुल छः देश आते हैं। आपका बहरीन है, कुवैत है, ओमान है, कतर है, सऊदी अरब और यूएई है। और इसका जो मुख्यालय है वह रियाद में है। रियाद में जो है इसका मुख्यालय है और रियाद जो है ये आपकी सऊदी अरब की राजधानी है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। सरकार ने फसल वर्ष 2022-23 के लिए रिकॉर्ड कितना खाद्यान्न उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो केंद्र सरकार ने जो है जो लक्ष्य रखा है वह 328 मिलियन टन का लक्ष्य रखा है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है और यह पिछली बार से तीन दशमलव आठ प्रतिशत ज़्यादा होगा। और पिछली बार जो अनुमान लगाया गया था उत्पादन का वह तीन दशमलव इकतीस दशमलव छः शून्य मिलियन टन का जो है अनुमान लगाया गया था। तो इस बार 328 मिलियन टन का अनुमान लगाया गया है उत्पादन का। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश कौन सा है? मंगोलिया, ब्राजील, ताजिकिस्तान या कंबोडिया? तो जैसा कि आप जानते हैं कि विश्व का जो सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश है वह आपका कजाकिस्तान है और यह आपका कजाकिस्तान सबसे बड़ा है। दूसरे स्थान पर जो है यह मंगोलिया है। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा जो स्थलरुद्ध देश है वह आपका मंगोलिया है और सबसे बड़ा जो है वह आपका कजाकिस्तान है। तो इसमें दूसरा पूछा जा रहा है तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए मंगोलिया। आते हैं अगला प्रश्न लोग। गोल्डन ट्रायंगल में कौन शामिल नहीं है? म्यांमार, थाईलैंड, लाओस या ब्रुनेई? तो गोल्डन ट्रायंगल जो है यह आपका है और इसमें जो है अवैध ड्रग का कारोबार होता है इन तीन देशों में। तो इसमें आपका म्यांमार है, लाओस है और थाईलैंड है। इसमें ब्रुनेई नहीं है। यह आपका भारत का पूर्वोत्तर राज्य है यहाँ पे, और म्यांमार की जो सीमा है वो भारत के इन राज्यों से लगती है। तो ये आपका म्यांमार है, लाओस है और थाईलैंड है। इन तीन देशों को जो है, इन यह जो तीन देश है यह गोल्डन ट्रायंगल में शामिल है, तो ब्रुनेई इसमें नहीं है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। मानव शरीर का कौन सा अंग संतुलन बनाए रखने में मदद करता है? मस्तिष्क, कान, हृदय या यकृत? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी कान। मानव शरीर का कान जो है यह संतुलन बनाए रखने में मदद करता है, तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। धातुओं के अम्ल के साथ अपक्रिया करने पर कौन सी गैस उत्पन्न होती है? हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या ऑक्सीजन? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए हाइड्रोजन गैस। धातुओं के अम्ल के साथ अपक्रिया जब की जाती है तो हाइड्रोजन गैस निकलती है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।